hello friends, good evening. आज हम लोग बॉन्ड्स और इसके प्रकार को समझेंगे। आप लोगों ने बहुत सारे बॉन्ड्स का नाम सुना होगा, जैसे masala bond, green bond, blue bond, zero coupon bond. ये क्या होता है, इसको जानने से पहले आप समझिए कि bond क्या होता है। bond जो है वो एक डेप्ट इंस्ट्रूमेंट है। जब गवर्नमेंट कंपनीज को या सरकार को या कॉरपोरेट एंटिटी को फंड का रिक्वायरमेंट होता है तो वे bond इशू करते हैं। bond क्या है? फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है जो कि फंड रेज करता है जनरल पब्लिक से कुछ स्पेसिफिक पीरियड के लिए। अब जो है पब्लिक जिसने bond खरीदा उसको क्या फ़ायदा है, तो उसको जो जिससे वो bond खरीदती है वह कंपनसेट करती है, उसके बदले वह उसको जो है कुछ प्रॉफिट पहुंचाती है। वो कैसे? जैसे प्रकार से आपको समझ में आएगा। जैसे किसी ने फिक्स्ड रेट बॉन्ड्स खरीदा तो फिक्स्ड रेट bond जो है कंसिस्ट होता है इंटरेस्ट अमाउंट, ये मैच्योरिटी तक उनको फिक्स्ड रेट में इंटरेस्ट मिलते रहेगा। मान के चलिए किसी ने हज़ार रुपये का bond खरीदा दस साल के लिए और उस पर जो है साढ़े सात परसेंट कूपन रेट है, तो सालाना उसको पचहत्तर रुपये दस साल तक कंटिन्यूसली मिलता रहेगा। तो ये हो गया फिक्स्ड रेट bond. उसके बाद होता है floating rate bonds. Floating rate क्या होता है? उसमें फिक्स्ड रिटर्न नहीं होता है। जैसे कि मान के चलिए किसी ने आठ साल या दस साल का एक जो है फ्लोटिंग रेट bond खरीद लिया। अब जो है वो bond जो है इंटरेस्ट पे कर रहा है, मान लीजिए एनएससी का जो रेट चल रहा है उससे चालीस पॉइंट ज़्यादा, मतलब पॉइंट फोर जीरो परसेंट ज़्यादा उस पर वो रिटर्न दे रहा है। मान लीजिए सात पे चल रहा है अगर नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, तो वो जो है रिटर्न दे रहा है सात चालीस। तो जैसे ही एनएससी का रेट घटेगा तो bond पे जो रेट, वो जो रिटर्न मिल रहा है वो भी घट जाएगा। तो ये हो गया आपका floating rate bonds. Zero coupon bond क्या होता है? इसको जो है डिस्काउंट पे जारी किया जाता है। मतलब ये मान लीजिए एक हज़ार का bond है, उसको जो है सात सौ में जारी किया और मान लीजिए बीस साल के जारी किया गया, तो बीस साल बाद जब इन्वेस्टर फिर जाएगा वो bond को लेकर के इशूअर के पास, तो इशूअर उस bond होल्डर को एक हज़ार रुपये दे देगा। तो ये हो गया zero coupon bond. उसके बाद एक होता है आपका convertible bonds. Convertible bonds क्या होता है कि bond को अपने पास कुछ समय के लिए वो रखता है और फिर उसमें यह जो है राइट होता है कि वो उस bond को कन्वर्ट कर सकता है इक्विटी में, इक्विटी शेयर में, और वो कंपनी डिसाइड करती है कि कितना शेयर उस bond के लिए जारी किया जाएगा। तो ये convertible bonds होते हैं। अब हम लोग कुछ बॉन्ड्स के उदाहरण समझेंगे। जैसे कि अब masala bonds के बारे में आपने सुना होगा। masala bonds क्या है? यह जो है विदेशों में जारी किए जाने वाला रुपी डिनोमिनेटेड bond होता है, इसी को masala bond कहते हैं। भारत में इसकी शुरुआत 2015 में की गई थी और प्रेजेंट के रूल के अनुसार प्राइवेट कंपनियां, गवर्नमेंट कंपनियां, कॉरपोरेट बॉडी, ये सभी जो हैं इसमें निवेश कर सकती हैं। बैंक सॉरी ये जारी कर सकती हैं। ये निजी कंपनियां, सरकारी कंपनियां, कॉरपोरेट बॉडी, बैंक्स, ये सभी masala bond जारी कर सकती है। masala bond का सबसे पहली बार प्रयोग जो है वो इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन के द्वारा किया गया था। आईएफसी जो है विश्व बैंक की एक सहायक संस्था है। महाराजा bond, यह भी आईएफसी के द्वारा जारी किया गया था। यह भी रुपी, रुपी डिनोमिनेटेड bond होता है। इसे 2014 में आईएफसी ने जारी किया था और इसको महाराजा bond के नाम से संबोधित किया गया था। Green bond, अब ग्रीन प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करने के लिए जो bond जारी किए जाते हैं उसको ग्रीन बॉन्ड्स कहते हैं। ग्रीन प्रोजेक्ट कैसे हो गया? जैसे हाइड्रोजन ईंधन बनाना हो या फिर solar power, solar power plant लगाना हो या फिर विंड एनर्जी का प्लांट लगाना हो, तो ये सारे क्या हैं, ग्रीन प्रोजेक्ट्स हैं। तो इनको फाइनेंस करने के लिए जो bond जारी किए जाते हैं उसको ग्रीन बॉन्ड्स कहते हैं। Sovereign green bonds फिर किसको कहते हैं? तो ग्रीन प्रोजेक्ट्स के फाइनेंस के लिए सरकार जो bond जारी करती है उसको Sovereign green bond कहते हैं। Green masala bond, green project के फाइनेंस के लिए जो जारी किया जाता है उसको ग्रीन masala bond कहते हैं। फिर एक होता है ब्लू बॉन्ड्स। ब्लू बॉन्ड्स जैसे ओशियन वगैरह, वाटर रिसोर्स, फिशरीज आदि के संरक्षण के लिए उससे जुड़ी जो प्रोजेक्ट्स हैं उसको फाइनेंस करने के लिए ये bond जारी किया जाता है। पहली बार ब्लू bond जो है सेशल्स ने 2018 में जारी किया था। Zero coupon bond के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। एक एलिफेंट bond जो है, जो कि भारत में अभी इस bond को शुरू नहीं किया गया है, ये जो है सुरजीत भल्ला की समिति के द्वारा सुझाया गया था कि काले धन को इंफ्रा सेक्टर में निवेश करना है कम से कम 25 सालों के लिए, और जो काला धन है उसका, किसी व्यक्ति काला धन पकड़ता है उसका कम से कम 50% जो है इंफ्रा क्षेत्र में निवेश करना है इन बॉन्डों के माध्यम से। लेकिन अभी ये bond भारत में जारी नहीं हुए हैं। उसके बाद परपेचुअल bond होता है। परपेचुअल bond क्या होता है? ये कभी एक्सपायर नहीं होते हैं और इसमें इक्विटी और डेप्ट दोनों का गुण होता है, इसलिए इसे हाइब्रिड इंस्ट्रूमेंट bond भी कहते हैं। यस बैंक का 81 चर्चित bond है जो कि परपेचुअल bond का उदाहरण है। तो यही सारी बातें थी bond के बारे में। मुझे लगता है कि इस video को देखने के बाद आपको बॉन्ड्स से संबंधित कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।